Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल BTEUP study point में। और फ्रेंड बात करने वाले हैं पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम। दोस्तों आप सभी को पता होगा जो आपकी physics की क्लासेस चल रही थी, धारा का चुंबकीय प्रभाव, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, तीन क्लासेस को दोस्त बहुत ही अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। और दोस्त अभी तक आपने फर्स्ट क्लास को नहीं देखा है, जिसमें आपको लेसन से रिलेटेड जितने भी आपको बेसिक कॉन्सेप्ट है दोस्त वहाँ पे आपको क्लियर करा लिया गया है। आज आपका दोस्त फोर्थ क्लास है, 4 नंबर क्लास है, जिसमें आपको टॉप 5 क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे बताने वाले हैं। तो वीडियो में दोस्त एंड तक बने रहिएगा। और जो भी फ्रेंड चैनल पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करिएगा, जिससे दोस्त आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पे चलते हैं, क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। आज का दोस्त आपका पहला क्वेश्चन है यहाँ पे 31 नंबर क्वेश्चन। दो सीधे लंबे समांतर तार एक दूसरे से 2r दूरी पर हैं। प्रत्येक तार में धारा आई एक ही दिशा में बह रही है। दोनों तारों के बीच एक बिंदु पर जो कि प्रत्येक तार से r दूरी पर है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, अर्थात दोस्त यहाँ पे आपको B की वैल्यू पूछ रहा है। ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम 1998 में आया हुआ क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन में आपको चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के हैं। अभी दोस्त आपको यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, जब तारों के बीच में दोनों तारों के समान दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर प्रत्येक धारावाही तार द्वारा उत्पन्न जो आपका चुंबकीय क्षेत्र का परिणामी होता है वो कितना होता है दोस्त, 2 × 10⁻⁷। ये क्या है दोस्त, समांतर तार। ये आप ध्यान रखिएगा, समांतर तार के लिए जब तो आपको समांतर तार बोले तो उसके लिए जो धारावाही तार में जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का परिणामी होगा वो आपका कितना होगा, 2 × 10⁷ न्यूटन के बराबर होगा। परंतु दिशा क्या होगी दोस्त, विपरीत होगी। जब समांतर रहेंगे दोस्त धारा आपकी जो दिशा होगी वहां पे वो आपकी विपरीत होगी। जब दोस्त आपकी दिशा विपरीत होगी तो उसका जो चुंबकीय क्षेत्र, जो आपका परिणामी चुंबकीय क्षेत्र कार्य करता है उसकी भी क्या होता है, वो आपका शून्य हो जाएगा। वहां पे वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। जब आपका यहाँ पे जब आपकी दिशा विपरीत हो जाएगी तो वहां पे जो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र होगा वो आपका शून्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्त, परिणामी चुंबकीय क्षेत्र शून्य हो जाएगा। और जब परिणामी चुंबकीय क्षेत्र शून्य हो जाएगा दोस्त तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। क्या हो जाएगी दोस्त, शून्य हो जाएगी। डी दोस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा और शून्य इसका आंसर हो जाएगा। जब भी आपको इस टाइप से क्वेश्चन आए तो आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा और डायरेक्ट वहां पे आप क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ के टिक लगाइएगा। यहाँ पे दोस्त अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 32 नंबर क्वेश्चन, एक धारावाही कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होता है। तो दोस्त धारावाही कुंडली के केंद्र पर जो चुंबकीय क्षेत्र वो हमारा तल के लंबवत होता है। कैसा होता है दोस्त? तल के लंबवत होता है, कुंडली के तल के लंबवत होता है। जो हमारा धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कुंडली के तल के लंबवत होता है। ऑप्शन में देखते हैं दोस्त, तो बी इसका राइट आंसर हो जाता है। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है दोस्त 33 नंबर क्वेश्चन है, किस परिस्थिति में किसी चुंबक क्षेत्र में रखे धारावाही चालक पर लगने वाला बल शून्य होता है? तो दोस्त किस परिस्थिति में आपका जो धारावाही चालक पर लगने वाला बल शून्य होता है? तो मैंने आपको वहाँ पे जब अगले नेक्स्ट क्लास, पिछले क्लास में जैसे ही मैंने आपको बताया था कि आपका जो लगने वाला बल अर्थात जो आपकी एफ की जो वैल्यू होती है वो शून्य कब होती है। तो शून्य कब होती है दोस्त? जब आपकी थीटा की वैल्यू, वहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब आपकी थीटा की वैल्यू 0 डिग्री होती थी, कितना दोस्त? 0 डिग्री होती थी, तो वैल्यू टोटल पूरी कितनी होती थी? शून्य होती थी। जब भी आपका यहाँ पे साइन 0 की वैल्यू आ जाती थी और साइन 0 की जो वैल्यू होती थी वो आपकी 0 हो जाती थी और पूरे को आपका क्या कर देती थी? 0 कर देती थी। तो किस परिस्थिति में दोस्तों आपको जब आपकी थीटा की वैल्यू 0 हो, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जब भी आपका चालक पर कार्य करने वाला बल, यहाँ पे मैंने आपको फार्मूला बताया था F बराबर IBL sine theta, sine theta, इस थीटा की वैल्यू जब भी आपकी 0 होगी, जब भी आपकी इस थीटा की वैल्यू 0 होगी अर्थात साइन थीटा साइन 0, जब भी साइन 0 होगा दोस्तों इसकी पूरी टोटल वैल्यू कितनी हो जाएगी? 0 हो जाएगी, अर्थात जो एफ की वैल्यू आ जाएगी, जो बल होगा दोस्त वो आपका शून्य हो जाएगा। यदि विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र के समांतर रहेगा दोस्त, यदि आपका जब यहाँ पे शून्य कब होगा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये आपका थीटा की वैल्यू शून्य कब होगा? जब आपका विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होगा। जब भी आपका विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होगा तो ये शून्य होगा, और जब ये शून्य होगा तो चालक पर जो लगने वाला टोटल बल होगा F, वो हमारा क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। तो ऑप्शन में देखते हैं दोस्त, तो ऑप्शन में आपका 33 का ऑप्शन देखिएगा, ये आपका ए सही है। इसमें जब क्या है, जब धारा चुंबकीय क्षेत्र के समांतर हो, तो जब धारा चुंबकीय क्षेत्र के समांतर होती है तो वहाँ पे थीटा की वैल्यू आपका 0 हो जाता है, और जब थीटा आपका 0 हो गया तो वहाँ पे वैल्यू रखेंगे जहाँ भी आपका साइन 0 की जो वैल्यू आएगी वो आपकी 0 आएगी, तो पूरा आपको क्या कर देगा, वहाँ पे 0 कर देगा, तो वहाँ पे जो बल लगेगा वो आपका बल कितना शून्य हो जाएगा। तो ऑप्शन दोस्त ए आपका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे 34 नंबर क्वेश्चन।
34 नंबर क्वेश्चन है दोस्त, 3.2 into 10 to power -19 coulomb का आवेश 10 to power 6 metre प्रति सेकेंड के वेग से 3 वेबर प्रति मीटर तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र से 60 डिग्री की कोण पर प्रवेश करता है, तो आवेश पर लगने वाला बल, अर्थात दोस्त इसमें आपको F की वैल्यू पूछ रहा है। इसमें आपको दिया क्या है, पहले यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपको दिया है Q equal to दिया है कितना दोस्त, आवेश कितना दिया है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा Q की वैल्यू दिया है 3.2 into 10 to power -19 coulomb. कितना दोस्त, 3.2 into 10 to power -19 coulomb, ये आपका Q की वैल्यू दिया है। अब दोस्त यहाँ पे वेग कितना दिया हुआ है, V की वैल्यू दिया है 10 to power 6 metre प्रति सेकेंड। कितना दोस्त, 10 to power 6 metre प्रति सेकेंड। अब आपका एक चीज और दिया हुआ है, कितना तीव्रता दिया हुआ है, यहाँ पे तीव्रता कितना दिया हुआ है, अर्थात दोस्त यहाँ पे आपका जो आपका यहाँ पे तीव्रता B की वैल्यू दी हुई है, B की वैल्यू कितना दिया हुआ है दोस्त यहाँ पे आपका 3 वेबर प्रति मीटर। और दोस्त एक वैल्यू और दिया हुआ है जो आपका चुंबकीय कोण से वो आपका कोण दिया हुआ है 60 डिग्री। यहाँ पे थीटा की भी वैल्यू आपको दी हुई है कितना, 60 डिग्री, 60 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे फार्मूला हम देखते हैं, अब डायरेक्ट आपको पता होगा फार्मूला, F बराबर QVB sine theta. कितना दोस्त, QVB sine theta. इसमें आप डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू रखेंगे और डायरेक्ट यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा। तो चलते हैं एक एक पॉइंट टू पॉइंट करके देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा आप 3.2 into 10 to power -19 into 10 to power 6 into 3 into sine 60। अब दोस्त आपको पता होगा जो आपकी साइन 60 की वैल्यू होती है वो आपकी कितनी होती है, √3/2। कितना होती है दोस्त, √3/2। नेक्स्ट स्टेप में इसका वैल्यू रखते हैं, यहीं पे दोस्त आपका डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं, इसकी जगह पे आप यहाँ पे √3/2 कर देंगे। कितना दोस्त, √3/2। अब दोस्त इसको हल करते हैं, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करते हैं, इसको मल्टीप्लाई किए दोस्त तो यहाँ पे आपका आ गया 9.6 इंटू 10 टू पावर माइनस का 13 इंटू √3/2, ठीक है, इतना हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, इसको आप डिवाइड करके मल्टीप्लाई करेंगे। डिवाइड करके मल्टीप्लाई करने में क्या आ जाएगा दोस्त, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 4.8 इंटू 10 टू पावर -13 और इसको जब डिवाइड किए दोस्त तो 1.732 आ जाएगा। कितना दोस्त, 1.732। अब दोस्त इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, 8.31 इंटू 10 टू पावर -13, ये आपका क्या आ जाएगा न्यूटन में। तो दोस्त आपका जो आंसर आ जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये आपका आंसर जो आ जाएगा 8.31 इंटू 10 टू पावर 13 न्यूटन। कितना दोस्त, 8.31 into 10 to power -31, इसका -13 इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में देखते हैं दोस्त, ए इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 35 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में बोल रहा है दोस्त, एक धारामापी की सुग्राहिता 0.5 माइक्रो एम्पियर है, इसमें 2 into 10 to power -5 ampere की धारा प्रवाहित करने से विक्षेप होगा। ये क्वेश्चन विक्षेप ज्ञात करना है इसमें। ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम 2007 में पूछा गया है। तो धारा की सुग्राहिता के लिए फार्मूला जो होता है दोस्त, धारा की सुग्राहिता K equal to I अपान में थीटा। कितना दोस्त, K equal to I अपान में थीटा। इसमें आपका विक्षेप पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है दोस्त, विक्षेप पूछ रहा है, अर्थात यहाँ पे थीटा की आपकी वैल्यू पूछ रही है। तो थीटा को ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे आप थीटा इक्वल टू आई अपान में के, कितना हो जाएगा दोस्त, थीटा इक्वल टू आई अपान में के। यहाँ पे आपका आई और के दोनों की वैल्यू दे रखा है, तो यहाँ पे डायरेक्ट हल करते हैं। Theta equal to 2 into 10 to power -5 अपान में दोस्त 0.5 into 10 to power -6। कितना दोस्त, 10 टू पावर -6। अब दोस्त इसको हल करते हैं, तो इसको हल करने के बाद क्या आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 14, ये आपका क्या आ जाएगा, 14 आ जाएगा। अब यही दोस्त इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में देखते हैं तो ए दोस्त आपका राइट आंसर हो जाएगा और 40 विभाग इसका आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं दोस्त आज की क्लासेस आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई। अभी दोस्त आपको जो शेड्यूल चल रहा था उसी शेड्यूल पे क्लासेस देखने को मिल जा रही हैं। सुबह मॉर्निंग में दोस्त आपको 9 बजे मैथमेटिक्स क्लासेस मिल रही हैं, जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से वहाँ पे क्लासेस चल रही हैं। और दोस्त इवनिंग में आपको physics और केमिस्ट्री दोनों की क्लासेस लगातार प्रोवाइड कराई जा रही हैं। ठीक है, तो जो भी फ्रेंड चैनल पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करिएगा, जिससे आपको टाइम पे आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्त अभी तक आपने हमारे सेकंड चैनल DR अंश को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दोस्त आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप हमारे सेकंड चैनल DR अंश को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसपे दोस्त बहुत ही जल्द आपको टेस्ट सीरीज देखने को मिल जाएगा। धन्यवाद।